नमस्कार दोस्तों मेरा अउल सास्त्री स्वगत करता हूँ आपका दोस्तों आप मोती रतन के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ क्यों पहने मोती रतन कियसे आपको फैदा होगा मोती रतन पहनने से किस कंडिशन में पहने देखिए मोती रतन के बारे में मैंने वीड पहने की कब पहने कैसे पहने किस धातु में पहने यह मैंने पहली वीडियो बता रखा है तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं आज मैं सिर्फ यह बताऊंगा कि जो मोती रतन आप पहनेंगे वह आपको सूट करेगा यह नहीं आपकी कुंडलिके अकोर्डिंग यह पूरी स्रीज बना रहा हूँ आज हम मोती रतन के बारे में पढ़ेंगे दूसरा आप में से पूर सारे लोग मुझे कहते हैं कि सास्तिरी जी हम कौन सा रतन धारन करें आपके पास रतन है क्या देखे मैं रतन नहीं रखता हूँ मैं एस्ट्रोजर हूँ मैं सिर्फ आपको भी समजाने जा रहा हूँ तकि आप बीड़ सरण्टारीके से समझ जा थे पारे में मौती रतन के बारे में सम्झाने जा रहा हूँ मोती रतन से पहले आप manner का रतन है और हैा कि मोती पेहननेillar चंद्रमा की सिस्टाय आती है नद्रमा किस चीज का पारे himself तो चंद्रमा मन का कारक, माता का कारक, मांचे किस्तिति का कारक, मनोबल का कारक, दरवस्तु का कारक, परसंता का कारक, जलस्य यात्रा का कारक, सुप, सांती, धन, सम्रद, संपत्य का कारक, सरील में तरत परबाद, सरन में सरील का तरल परदार्थ, और साथ-साथ-छाती, दि तो जैसे मैंने बताया, चदरमा की विसस्ता है आती है मोती रितम से पहनने से, तो मन को सांती मिलती है, बढ़ता है, काल पुरुष कुंडली के इसाब से चोथा भाव मिला हुआ है, चोथा भाव तमाम सुक को दर्साता है, तो सुक की दरस्टी से, मकान वहन का सुक, क्रेट चांदी का व्यापार, लिक्विड चीजों का व्यापार, तो इसमें जातक को पहुत फायदा होगा, जातक को रोग है, मानसिक रोग है, डिप्रेशन का शिकार है, नेत रोग है, हरिते से रिलेटिट दिक्कत, या गरब से रिलेटिट दिक्कत, तब आप मोती रतन को धार लगन और आप समझते हैं आप नए तो देखें मोति रतन आप तभी फैन चकTे आगर आपकी मेश लगन है जैसे यहां पर अर्ड लिखाए वर्षिक लगन में पहन सकते हैं In करक लगन में पहन सकते हैं यहाँ पर चार लिखा है पांस लिखा है सिंग लगन में नहीं पहन सकते अगर यहाँ पर आठ लिखा है जैसे कि यह वर्षिक लगन है तो आप पहन सकते हैं यहाँ पर बारा लिखा है मीन लगन में भी आप पहन सकते हैं को इन सब लगनों में पहन सकते इसके अधिरिक ऐसे तो अजेहां पेसे तो कर कोई दूसरी लगन करक लगन होती तो पहन सकते थे क्योंकि वरचिक लगन नीच की हो जाते एक यहा पर नहीं कई मैं पहनेते हैं सकते हैं कोई सी जो मिने लगन बताई ऐसे मैं यह मैं पाइं बहुल्य वर्ची लगन में पहना है तो पहनेंगे, सिंग रासी में भी पहनेंगे, और साथी साथ, लाब भाहों में भी चद्रमा तो भी पहनेंगे, किस-किस कंडिशन में नहीं पहनेंगे, एक तो अगर कारक लगन है तो, जिस लगन में चद्रमा कारक होते हैं, जो मैंने आपको बताई उसमें, दूसरा, अगर च लिखा है मापके चे मेश लगन हुआ हलाकि उसमें आठ यहां पर लिखा होगा तो त्रिक भाहों में तो आप ऐसे भी नहीं पहनेंगे पर अपनी नीच रासी में जब भी चंद्रमा हो तो नहीं पहनेंगे दूसरा चंद्रमा यहां पर नहीं पहनेंगे चंद्रमा यहां पर और आपके जे पांचवा और नुवा तिरकौन भाव और साती सात लाब भाव और धन भाव इसमें अगर चंद्रमा है तो आप मोती रतन धारन कर सकते हैं एक तो देखे किसके कारक है मोती यह मैंने आपको पता है दूसरा उसका प्लेसमेंट के हिसाब से भी आपको लगन है या फिर आपका मीन लगन है इस लगनों में पहनों के तो confidence बढ़ा देगा चोथे भाव में तो सुख की दरश्टी से कापी अच्छा पांचवे भाव में अंसर्टेंड गेन और साती साथ साथ संतान की दरश्टी से पहुत अच्छा शिक्सा की दरश्टी से पहु अच्छा साथ विदरश्टी लगन पर तो लगन को भी confidence कर देगा चंदरमा की साथ विदरश्टी होती है मोती रतन अपने आप में कोई चमतकार नहीं करता ये सिर्फ और सिर्फ चंदरमा का रतन है चंदरमा को बल देगा दूसरी चीज आप देखिए कब ज़्यादा पढ़ेगा क्योंकि चंदरमा अपना 100% रिजल्ट देंगे ही देंगे मोती रतन तभी पहनिये चब उनका लगन अच्छी है जिसमें वो कारक होते है और चंदरमा का पोजिशन भी अच्छा है यानि प्लेस्मेंट भी अच्छा है पर उनमें ताकत नहीं है वो 0-6 बालवस समय है तो मोती रतन पहनिये फिर आपको चंदरमा अच्छे रिजल्ट देगा तो इस तरह से आपको देखना है दूसरा चलित कुंडली को भी देख लीजिएगा कभी कभी क्या होता लगन कुंडली और चलित कुंडली जाता तर गरह एक जैसे होते हैं पर अगर चलत समय होती रतन को धरन कर सकते हैं अगर आपको वीधी कभ कैसे दात हुए सब चीजे पहुंच देखनी है तो डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक दिए हुआ है महापे आप देख सकते हैं तो धन्यवाद मित्रो आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा अगर अच्छा दो लिएका दन्यवाद